हेलो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और रियल लाइफ में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में तो बहुत बार पूछा गया है। बात करें क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये हमारा आज का टॉपिक है रूट्स ऑफ Drug Administration। मतलब सिंपल है कि जब भी कोई पेशेंट होता है, यानी कि कोई बीमार वगैरह होता है, तो उसको क्या चाहिए, दवा चाहिए ठीक होने के लिए। तो जो हम उसको दवा दे रहे हैं वो उसकी बॉडी में कौन से रास्ते से इंजेक्ट हो रही है, इसी चीज़ को हम पढ़ते हैं रूट ऑफ Drug Administration के अंदर। जैसे मान लो हमारा एक दोस्त है प्रदीप, वो क्या हुआ, बीमार हुआ, उसको मान लो फीवर आ गया, तो फीवर आया तो वो गया डॉक्टर के पास, ये है हमारा प्रदीप। अब ये डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने इसको क्या दिया, दवा दी। अब वो दवा वो अपनी बॉडी में इंजेक्ट करेगा तभी तो जाके वो दवा अपना असर करेगी, तभी तो वो ठीक होगा प्रदीप। लेकिन वो दवा कौन से रास्ते से उसकी बॉडी में इंजेक्ट की जा रही है, इसी को यहाँ पे बोलते हैं रूट वाला। अब यहाँ पे देखिए उसमें मतलब सारे एक्सपेरिमेंट इसी के ऊपर कर लिए, सारी दवा के दिख रहे होंगे, तो इसी को जो हम यहाँ पे डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं अच्छे से, एक एक चीज को कैसे करेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। तो अगर हम इसकी डेफिनेशन देखी जाए तो ये हमारी बनती है कि मान लो कोई भी हमारा ड्रग है तो वो हमारी बॉडी में कौन से रास्ते से इंजेक्ट कर रहा है, पाथ से इंजेक्ट कर रहा है, तो वही हमारे यहाँ डेफिनेशन हो जाएगी। बाकी बात करें क्लासिफिकेशन की, तो एक तो ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। कंफ्यूजिंग क्या हुआ, क्योंकि कई जगह पे इसको जो है अलग अलग तरीके से लिखा हुआ मिलेगा आपको, कहीं पे ये इसमें होंगे और ये हमारे इसमें होंगे। तो इन सबका आज मैं आपको एक वैलिड रीजन देने वाला हूँ कि आखिर ऐसा क्यों होता है और इसको हम इसमें भी लिख सकते हैं, वो भी आपका ठीक होगा। ठीक है फ्रेंड, तो वीडियो को जो आप पूरा देखते रहना, बाकी थोड़ी सी लेंदी हो सकती है क्योंकि टॉपिक मतलब इंपॉर्टेंट है और अच्छे से मुझे इसको Cover करना है। तो चलिए समझते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे ये हमारे दो भागों में डिवाइड किया गया है, मतलब दो तरह से इसकी क्लासिफिकेशन होती है। और जो ये क्लासीफाई हो रहा है ये हमारा लोकेशन के बेस पे यहाँ पे हो रहा है। लोकेशन के बेस पे पहला हमारा होता है लोकल और दूसरा हमारा होता है सिस्टमेटिक। अब ये क्या चीज़ है, तो ये समझिए कि कोई हमारे मतलब किसी के यहाँ पे किसी पे चोट लग गई, जैसे मान लो ये हमारा शोल्डर यहाँ पे है, इस शोल्डर पे किसी के चोट लग गई, मतलब लीजन वगैरह हो गया, कुछ भी हो गया, मतलब लग गई उसके। अब क्या हुआ कि यहाँ पे हमने ले लिया, तो ये हमारा कहलाता है साइट ऑफ एक्शन, मतलब यहाँ पे हमें उसको ड्रग को पहुंचाना है तब जाके वो ठीक होगा। ठीक है, साइट ऑफ एक्शन हो गया। अब अगर हम क्या करते हैं, मान लो ये कोई हमारी स्किन वगैरह है, हमने क्या किया यहाँ पे डायरेक्टली जो हमारा ये ड्रग है, इस ड्रग को हमने क्या किया डायरेक्टली यहाँ पे हमने इंजेक्ट कर दिया, सॉरी यहाँ पे मतलब हमने पहुंचा दिया डायरेक्टली इस ड्रग को, और ड्रग इस पर रब होकर उसने क्या किया धीरे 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 यहाँ एब्जॉर्ब होके यहाँ पे अपना असर क्रिएट कर रहा है। तो ये हमारा हो जाएगा लोकल, यानी कि एक पर्टिकुलर एरिया, इस लोकल एरिया के लिए यहाँ पे हमने ड्रग इंजेक्ट किया है और जो भी पर्टिकुलर एरिया वो सीधे यहाँ पे पहुंच गया, यानी कि एक साइट ऑफ एक्शन पे डायरेक्ट हमारा ड्रग यहाँ से यहाँ पहुंच रहा है। दूसरा हम बात करते हैं सिस्टमेटिक की, तो ये मानिए कि हमने कोई टैबलेट या कुछ भी खाया तो वो पहले हमारे जाएगा माउथ में, माउथ से हमारे गले में उतरते हुए हमारे पेट में जाएगा, स्टमक में, then वो हमारे इंटेस्टाइन में पहुंचेगा, then वो इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब होगा हमारे ब्लड में और ब्लड से पूरे बॉडी में सर्कुलेट होता हुआ और तब जाके वो हमारे लीवर वगैरह में भी पहुंचेगा, ब्लड में पहुंचेगा, ब्लड कैपिलरी में पहुंचेगा, हार्ट में पहुंचेगा, मतलब पूरी बॉडी में सर्कुलेट हो रहा है, यानी कि पूरी बॉडी सिस्टम में सर्कुलेट हो रहा है। याद करो बॉडी सिस्टम में, और इस सिस्टम में सर्कुलेट होने के बाद वो हमारा जो है वहीं से जहां पे साइट ऑफ एक्शन होगी उस जगह उसके रिसेप्टर प्रेजेंट हो गए, वहां पे वो एक्सेप्ट हो गए, तब वो हमारा जो है साइट ऑफ एक्शन पे पहुंचेगा।
मतलब आपने यहाँ देखा कि सिस्टमेटिक का मतलब क्या है, हमारी पूरी ब्लड के अंदर पहुंच गया। सिस्टम यहाँ वर्ड आता है ना सिस्टमेटिक, वहां समझ लेना कि जो हमारा ड्रग है वो पहले ब्लड के अंदर पहुंच गया। और ब्लड क्या करता है, उसको सर्कुलेट करेगा, क्योंकि ब्लड का काम क्या होता है अपनी बॉडी में, वो ऑक्सीजन को और उसके जो भी मतलब खाद्य पदार्थ हो, जो भी पावर हो, एटीपी, एनर्जी, सबको क्या करती है, सर्कुलेट करता है पूरी बॉडी में। ब्लड का यही तो काम होता है, मिनरल्स, न्यूट्रिशन, जो भी कुछ हो गया बॉडी में सर्कुलेट करेगा। तो जो ड्रग साथ में आ जाता है तो ड्रग को भी वही वो सर्कुलेट कर देता है साथ में, कहता है चल बेटा तू भी चला जा, उसको भी साथ में घुमाने लगता है पूरी बॉडी में। और जहां पे उसकी जरूरत हो, जहां पे उसका स्टॉप आता है, मतलब जहां पे साइट ऑफ एक्शन है, वहां पे वो उसको उतार देता है और वो ड्रग अपना यहाँ पे असर करने लगता है। तो ये हमारे होते हैं, ये हमारा सिस्टमेटिक कहलाता है, ब्लड के सारे जो हमारा मतलब ड्रग पहुंच रहा है, और यहाँ पे ये हमारा कहलाता है ड्रग, यानी कि ये हमारा कहलाता है लोकल एरिया। तो इन्हीं को जो हम यहाँ पे अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं और एक एक तरीके को। बात करें लोकल में, तो लोकल में हमारे आते हैं टॉपिकल यानी कि ऑन स्किन, फिर इनहेलेशन आता है, फिर रेक्टल आता है, देन हमारा आता है ऑरिकुलर। अब यहाँ पे जो हमारा इनहेलेशन और रेक्टल है, इसको जो है हम यहाँ पे सिस्टमेटिक के अंदर भी समझते हैं। अब क्यों आता है इसको, जब हम इसको डिस्कस करेंगे तब हम आपको बताएंगे। बात करें सिस्टमेटिक की, तो ये हमारे दो तरह से हैं, इंटरल सॉरी एंटरल होते हैं और ये हमारे होते हैं पेरेंटरल। तो इन दोनों को हम जब अभी समझेंगे तो इनका मतलब भी समझेंगे क्या होता है। बाकी पेरेंटरल के हमारे ये सब पार्ट्स होते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो चलिए एक एक करके हम सबको समझ लेते हैं। पहला हमारा आता है local route of drug administration. तो लोकल मैंने आपको बताई दिया कि जब भी हम किसी पर्टिकुलर एरिया पे, यानी कि किसी लोकल एरिया पे जब हम ड्रग को असर कराते हैं तो वो हमारा हो जाता है लोकल रूट, ठीक है। एग्जाम्पल मतलब इसके जो टाइप थे वो हमारे क्या थे, पहला हमारा था टॉपिकल वाला। अब टॉपिकल वर्ड से समझो टॉप, यानी कि यहाँ टॉप जैसा कुछ आ रहा है, टॉप का मतलब क्या था, ऊपर, यानी कि सबसे ऊपर, ठीक है। तो हमारी सबसे ऊपर बॉडी में सबसे ऊपर क्या होता है, हमारा स्किन होता है, यानी कि इसीलिए यहाँ पे बोला जाता है कि टॉपिकल रूट का मतलब है स्किन के द्वारा हम किसी ड्रग को अप्लाई कर रहे हैं। अब एग्जांपल समझो, जो हमारी स्किन है और यहाँ हमारे एक लीजन हो गया, लीजन मतलब होता है घाव। आपको ऐसे वर्ड थोड़े बहुत याद रखने होंगे। तो ये हमारे होता है घाव। अब हमने क्या किया, ऊपर से क्रीम, यानी कि एक ये मेडिसामेंट वाली क्रीम है, यानी कि इसके अंदर हमारा क्या है, फेयर लवली वगैरह नहीं है, मेडिसामेंट यानी कि इसके अंदर हमारे ड्रग प्रेजेंट है, वो हमने इस पर रब कर दी, यानी कि लगा दी। अब क्या होगा, धीरे धीरे जो हमारा एक्चुअल ड्रग होगा वो हमारी स्किन के सहारे नीचे एब्जॉर्ब होने लगेगा, होने लगेगा और हमारे लीजन पे यानी कि घाव के पास पहुंच के और इसको जो है ठीक कर देगा। कुछ टाइम बाद हमारी ये चीज़ें ठीक हो जाएंगी। तो इस तरह के जो हमारे रूट होते हैं ये हमारे कहलाते हैं टॉपिकल, यानी कि हम इसको ऊपर से अप्लाई करते हैं। अब इसके एडवांटेज क्या होते हैं, एक तो ये हमारे लोकल एक्शन शो करते हैं, मतलब वहीं के वहीं, ये नहीं है कि पूरी बॉडी में घूम रहा है जाकर ड्रग, नहीं, यहाँ पे हमारे चोट लगी वहीं पे हमने इसको लगाया, वहीं के वहीं इसने लोकल इफेक्ट कर दिया। बाकी क्या है कि पेशेंट जो भी हमारे होते हैं वो इसको लगाने में मतलब ऐतराज नहीं करते, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि ये ईजी टू यूज होता है। बस पेशेंट को लेना है, अपनी स्किन यहाँ चोट लगी उस पर ऐसे रब कर दिया और उसका हो गया काम ठीक। उसके बाद ये पेनलेस है, इसमें दर्द नहीं होता, सेफ है, मतलब बहुत सेफ ही है, इसमें कुछ नुकसान तो है नहीं। फिर चीप होते हैं, ज़्यादा महंगे भी नहीं होते। बाकी बच्चे वगैरह भी इसको ईजी तरीके से अपने पे रब कर सकते हैं, मतलब बच्चों के ऊपर ये एप्लीकेबल होता है। डिसएडवांटेज क्या है इसका, स्लो एक्शन, यानी कि इसका एक्शन जो है वो ज़्यादा फास्ट नहीं होता है, क्विक नहीं होता है। उसके बाद अगर हम इसका एक्शन फास्ट कर भी देते हैं, कुछ ऐसे आते हैं जैसे मूव देखा होगा आपने, तो मूव हमारा क्या होता है, बहुत क्विक, मतलब उसको लगाओ दर्द हो रहा हो, बहुत ज़्यादा आपको राहत मिलती है, लेकिन वो इरिटेशन कॉज करता है, देखा है ना, बहुत जलन सी करने लगता है। तो वही होते हैं कि स्लो रिस्पॉन्स होता है यहाँ पे, लेकिन अगर किसी का क्विक रिस्पॉन्स है भी तो वो क्या करता है, इरिटेशन कॉज करता है।
ठीक है फ्रेंड, तो इतनी सी इसकी बात थी। बाकी यही है कि ये हमारे एग्जाम्पल क्या है, लोशन हो सकता है, हमारा ऑइंटमेंट हो सकता है, क्रीम हो सकता है, पाउडर हो सकता है, स्प्रे हो सकता है। बाकी बात करते हैं हम अपने दूसरा एग्जाम पे टाइप्स है, वो हमारा होता है इनहेलेशन या नेजल, या हम बोलते हैं मतलब ऊपर से करना, इनहेलेशन मतलब इनहेल करना। तो ये समझते हैं कि जैसे ये समझो आप लोगों ने विक्स देखी होगी, एक विक्स। तो विक्स क्या करते हैं, जब कभी मतलब नोज वगैरह क्लोज हो जाती है उस टाइम पे क्या करते हैं, विक्स को हम यहाँ से इनहेल करते हैं और वो हमारे यहाँ नोज को पूरा मतलब खोल देती है और हमको राहत पहुंचाती है, है ना। और एक एग्जाम्पल ये देखा होगा कि अस्थमा पंप आप सभी लोगों ने देखी होगी। तो अस्थमा पंप का क्या काम होता है कि जब किसी को सांस लेने में प्रॉब्लम होती है तो उस टाइम पे क्या करते हैं, हम अस्थमा पंप अपने मुंह में एकदम डालते हैं, वो प्रेशर के साथ हमारी दवा डायरेक्ट हमारे ब्रोंकस तक पहुंच जाती है। और ब्रोंकस को क्या करती है, ब्रोंकियो डायलेटर बोलते हैं। ब्रोंकियो डायलेटर का मतलब क्या है, जो हमारी ब्रोंकस होगी, यानी कि जैसे हमारी ये ब्रोंकस है ये पतली सी हो जाती है तो यहाँ सांस लेने में दिक्कत होती है, एयर यहाँ से पास होनी है, तो वो जब दवा इसके पास आती है तो इसको तो कर दे थोड़ा सा वाइड कर देती है, जिस वजह से क्या होता है हमारे सांस ईजी तरीके से ले सकते हैं। और ये हमारे लोकल इफेक्ट में आते हैं। लोकल क्यों, क्योंकि ये एक पर्टिकुलर एरिया के लिए, यहाँ पे तो है डायरेक्टली ये अपनी जगह पे पहुंच गया इसने ठीक कर दिया, यहाँ पे नेजल में पहुंच गया इसने ठीक कर दिए, यही तो काम है। लेकिन इसको जो है हम लोग सिस्टमेटिक में भी समझते हैं, कई कई बार आता है। क्यों आता है, क्योंकि क्या होता है जैसे म्यूकोसा यहाँ पे नोज में पहुंचा तो म्यूकोसा मेम्ब्रेन होती है, म्यूकोसा मेम्ब्रेन के अंदर हमारी क्या होती है, नस होती हैं, यानी कि बीन्स होती हैं। तो बीन्स क्या करती हैं, उस ड्रग को खुद भी एब्जॉर्ब कर लेती हैं और एब्जॉर्ब करने के बाद आपको यहाँ पे जो डॉट डॉट वाली ये लाइनें जितनी दिख रही होंगी ना, ये हमारी क्या है, बीन्स हैं, यानी कि ये हमारे ब्लड को कैरी कर रही हैं। तो डायरेक्टली यहाँ से बीन्स के द्वारा हमारा जो वो है ना ड्रग्स, वो डायरेक्टली यहाँ पहुंच जाता है और इसके सारे हमारे हार्ट में पहुंच जाता है, हार्ट से पूरी बॉडी में सर्कुलेट हो जाता है। बात करें यहाँ पे तो ब्रोंकोडायलेटर्स यहाँ पे पहुंच के हमारे इसमें पहुंच जाता है लंग्स में, और लंग्स के अंदर भी हमारी क्या होती है, कुछ बीन्स होती हैं और उन्हीं के सारे हमारा जो है ब्लड डायरेक्टली यहाँ पे फॉरवर्ड होता है पूरी बॉडी में। तो बस यही रीजन था कि जो हमारा इनहेलेशन और नेजल है इसको जो है कई वो हम इसमें सिस्टमेटिक में भी पढ़ते हैं और इसको जो हम लोकल एरिया में भी पढ़ते हैं, क्योंकि एक तो ये लोकल इफेक्ट्स हो कर रहे हैं और सिस्टमेटिक में क्योंकि ये हमारे ब्लड में सर्कुलेट हो जाता है। और सिस्टमेटिक का मैंने मतलब बताया कि जहां हमारा सिस्टमेटिक आया वहां मतलब वो ब्लड में सर्कुलेट हो रहा है। ठीक है, एग्जाम्पल यही हमने देखें तो अस्थमा पंप हम देखते हैं ना ब्रोंकोडायलेटर्स का, तो ये हमारा इसका एग्जाम्पल हो जाता है। बाकी इसका जो एब्जॉर्प्शन है वो हमारा रैपिड होता है। आपने देखा होगा ना सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, लेकिन एक बार फुस फुस करके मारा अपना उन्होंने अस्थमा पंप और तुरंत उनका वो है मतलब ब्रोंकोडायलेटर हो जाता है और तुरंत उन्हें सांस लेने में इजी होने लगता है। तो इसीलिए ये हमारा क्विक रिस्पॉन्स शो करता है। बात करते हैं यहाँ पर रेक्टल यानी कि वेजाइनल की, तो ये हमारे कुछ स्पेशल टाइप्स के ड्रग होते हैं और ये हमारे कुछ क्रिटिकल कंडीशन में ही दी जाती हैं। जब हमारा पेशेंट अगर बेहोश हो गया या वो इस कंडीशन में नहीं है कि वो ओरल ड्रग ले सके या इंजेक्शन वगैरह नहीं लगवा सके, तो इसमें क्या करते हैं हम सपोजिटरी एनेमा, ये हमारे इसके एग्जाम्पल हैं। तो इसको क्या करते हैं हम रेक्टस में इंजेक्ट कर देते हैं डायरेक्टली। अब रेक्टस में इंजेक्ट होने के बाद ये क्या करता है, यहाँ से अपना ड्रग यहाँ पर रिलीज होगा और इस जगह पे जैसे कॉन्स्टिपेशन हो गया या कोई और प्रॉब्लम हो गई तो उस टाइम पे ये हमारे यहाँ पे अपना एक्शन शो करेगा। और साथ ही साथ होता क्या है कि यहाँ पे भी हमारी बीन्स क्रिएट होती हैं, तो बीन्स की वजह से ये हमारा क्या होता है, यहाँ नसों से होते हुए हमारा वेंस के द्वारा पूरा का पूरा हमारा यहाँ ये फर्स्ट मेटाबॉलिज्म यहाँ से पहुंच जाता है इसमें, और यहाँ से भी हमारा पहुंच जाता है ब्लड में सर्कुल, और यहाँ से हमारा सर्कुलेट हो जाता है। तो यही रीजन है कि जो हमारा रेक्टल है इसको भी हम जो सिस्टमेटिक में पढ़ते हैं। बाकी ये हमारा क्या है, एक लोकल शो प्रोड्यूस करता है।
एग्जाम्पल इसका यही है सपोजिटिव एनेमा। एडवांटेज क्या है, जो कोई पेशेंट अगर बेहोश हो तो कर सकते हैं, या किसी को अगर कोई दवा वगैरह उससे वॉमिटिंग वगैरह हो रही है उस टाइम पे हम इसका यूज़ कर सकते हैं। बाकी डिसएडवांटेज क्या है इसका कि एक तो इरिटेशन कॉज करता है, आप खुद ही देखो यहाँ पे अगर डाला जाएगा इरिटेशन कॉज करता है। बाकी नॉन एक्सेप्टेबल रूट होता है, मतलब एम्बेरेसिंग वगैरह फील होता है लोगों को, तो ये काम कराना मतलब पॉसिबल इतना अच्छा नहीं होता है। अब हम समझते हैं अपना ऑरिकुलर वाला। तो इसमें क्या होता है, जैसे ईयर हो गए, आईज हो गए, ये हमारी चीज़ें होती हैं ना यहाँ पे, तो इसमें हम लोकल इफेक्ट के लिए क्या करते हैं, जैसे ड्रॉप आपने देखे होंगे ना, ईयर ड्रॉप हो गया, आई ड्रॉप हो गया, तो इसको हम आंखों में डाल देते हैं, फिर आंखों में डालने के बाद वो थोड़ा अपना ड्रग वहाँ पे रिलीज होता है और अपना असर दिखाता है वहाँ पे। तो ये हमारे लोकल होते हैं, सिंपल है फ्रेंड। अब हम बात करते हैं अपना दूसरा हो गया सिस्टमेटिक रूट के बारे में। मतलब क्या है कि अब जो हम ड्रग लेने वाले हैं वो ड्रग क्या करेगा, हमारा यहाँ से होके हुए जाएगा और यहाँ से होते हुए हमारी पूरी बॉडी में, सिस्टम में, यानी कि पूरी बॉडी में घूमेगा। और सबसे बड़ी बात वो हमारा क्या होगा, ब्लड के अंदर घूमेगा, यानी कि जो अब हम लेने वाले हैं वो हमारा ब्लड के अंदर हमारा ड्रग आने वाला है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए अब समझते हैं हम इसको सिस्टमेटिक रूट में। तो ये हमारा जो है दो तरीके से आता था, पहला हमारा ये है एंट्रल और दूसरा हमारा होता है पेरेंट्रल। और एंट्रल में हमारा आता है ओरल रूट, और ओरल इसके साथ साथ यहाँ पे कई कई जगह पे एंट्रल में हमारा आता है सबलिंगुअल और वकल। तो ये यहाँ पे आते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पेरेंट्रल में रखे हैं, मतलब दोनों में आ जाते हैं। तो मैं यहाँ पे बताऊंगा आखिर ये मतलब वैलिड रीजन क्या है कि इसको इस जगह पे क्यों लेते हैं और इस जगह पे क्यों लेते हैं। सबसे पहले समझते हैं हम एंट्रल वाला। तो बस आप ना एक एक को मतलब बात को ध्यान से सुनते रहना। एंट्रल का मतलब ये होता है कि इट मीन्स थ्रो इंटेस्टाइनल, यानी कि हमारी ये बॉडी है, ये पूरी बॉडी है, तो इस बॉडी में ये हमारी इंटेस्टाइन होती है। तो यहाँ से जो भी हम ड्रग लेंगे वो हमारा क्या करेगा, यहाँ से होते हुए और इस इंटेस्टाइन को क्रॉस करता हुआ जाएगा। तो ऐसे जो ड्रग होते हैं हमारे जो इस इंटेस्टाइन को क्रॉस करते हुए जाएंगे वो हमारे कहलाते हैं यहाँ पे एंट्रल वाले। और हम अगर जीआईटी ट्रैक देखें तो क्या है, ये हमारे दोनों इंटेस्टाइन मिला लो, फिर हमारे स्टमक मिला लो, देन हमारे ये वाली जो माउथ की ये पीछे से आगे इसी से मिली हुई है, इसको मिला लें। तो ये जो ये भी ड्रग हमारा इस पाथवे को फॉलो करता है वो हमारा जीआईटी कहलाता है, यानी कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारे होते हैं एंट्रल वाले, यानी कि जो कोई भी ड्रग हमारा इंटेस्टाइन को क्रॉस करता हुआ जाएगा ब्लड में वो हमारे कहलाते हैं एंट्रल ड्रग। और ये हमारे फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म शो करते हैं। फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म क्या है इसको हम समझते हैं। तो लेट करो ये हमारा बॉडी है पूरी पूरी, यहाँ पे हमने ड्रग को इंजेक्ट किया है, हमारे माउथ से होता हुआ गया, देन वो हमारा है यहाँ पे स्टमक में, ये देखो एक ओरल टैबलेट है, स्टमक में आई, देन यहाँ पे वो हमारा एचसीएल के साथ क्या होगा थोड़ा मेटाबॉलिज्म, उसके बाद होने के बाद जो हमारा एक्चुअल ड्रग है वो हमारा यहाँ पे आ जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। फिर स्मॉल इंटेस्टाइन के साथ हमारी कैपिलरी कनेक्ट होती हैं, ब्लड कैपिलरी देखो ये कनेक्ट है, ये कनेक्ट है। अब क्या होता है यहाँ पे एक पोर्टल वेन होती है, तो क्या होता है कि स्मॉल इंटेस्टाइन से जो हमारा ड्रग है वो एब्जॉर्ब हो जाता है ब्लड में, और ब्लड में एब्जॉर्ब होने के बाद वो क्या करता है इस पोर्टल वेन के द्वारा हमारा लीवर में पहुंच जाता है। अब लीवर का काम क्या होता है, लीवर हमारा मेटाबोलाइज करता है, यानी कि किसी भी चीज को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ने का काम करता है, डाइजेस्ट करने मतलब बहुत सारे काम करता है। तो लीवर यहाँ पे करता क्या है, उस ड्रग को भी मेटाबोलाइज करने लगता है, और उसी के कारण जब तक हमारा लीवर इस मतलब जब तक हमारा ड्रग इस लीवर को पास करके इस ब्लड में जब मेन यहाँ पे हार्ट में पहुंचता है सर्कुलेट होने के लिए, तब तक उसका लगभग 10 से 20% भाग क्या हो जाता है, मेटाबोलाइज हो जाता है।
और जब पूरा ड्रग हमारा पहुंचेगा ही नहीं किसी साइट ऑफ एक्शन पे, तब तक वो अपना असर कैसे देगा पूरा। तो इसी वजह से इसमें जो हमारा फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म कहलाता है और इसमें जो हमारा ड्रग होता है उसकी बायो एबिलिटी कम हो जाती है। बायो एबिलिटी मतलब वही कि कोई ड्रग अपना कितना ज़्यादा असर शो करेगा, तो वो इसमें कम हो जाती है। तो इसी को यहाँ पे बोलते हैं फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म। तो कई बार एग्जाम में ऐसा हुआ है कि दो दो तीन तीन मार्क्स में हमारा ये चीज़ सिंपल पूछ लेते हैं कि फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म क्या है और बाईपास मेटाबॉलिज्म क्या है। तो ये हमारा कहलाता है। अब इसके हम टाइप देखें तो इसमें हमारा आता है ओरल रूट। अब ओरल रूट में सिंपल ही करते क्या है कि कोई भी हमारा ड्रग होगा उसको हम माउथ के सहारे देंगे और माउथ में वो जाएगा, फिर माउथ के सहारे यहाँ से होते हुए स्मॉल इंटेस्ट, यहाँ से स्टमक में जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में, यहाँ से हमारा पोर्टल वेन के द्वारा लीवर में जाएगा, फिर लीवर के होते हुए हमारा ब्लड में पहुंचेगा, ब्लड में पहुंचने के बाद वो पूरी बॉडी में सर्कुलेट हो जाएगा हार्ट के बाद, और पूरी बॉडी में सर्कुलेट होने के बाद वो अपना असर क्रिएट करेगा। तो ये हमारे कहलाते हैं ओरल रूट। मतलब इसमें क्या करते हैं हम कोई भी ड्रग होगा वो माउथ के द्वारा लेते हैं। बात करें यहाँ पे तो ये हमारा सबसे ओल्डेस्ट है और सबसे सिंपलेस्ट है, यानी कि ये वाला एक ऐसा मेथड होता है जो हर कोई अपने मतलब यूज कर सकता है। बात करें तो इसमें सॉलिड डोजेस फॉर्म और लिक्विड डोज फॉर्म दोनों तरह को हम दे सकते हैं। सॉलिड जैसे टैबलेट भी हम खाते हैं, कैप्सूल भी खाते हैं, पाउडर वगैरह भी डायरेक्ट हम इनहेल करते हैं। देन हमारी बात है लिक्विड की तो एलिक्सर होता है, सिरप होता है, इसको भी हम यहाँ पे पीते हैं। एडवांटेज की बात करें तो ये सबसे ज़्यादा सेफ होता है और मोर कन्वीनियंट, पेशेंट वगैरह इसको लेने में बहुत, आप कहते हैं ना टैबलेट कितनी भी खिला दो बस इंजेक्शन मत लगाना, तो ये हमारा होता है सबसे मोर कन्वीनियंट होता है। टैबलेट खिला दो, सिरप दे दो, तो ये सारी चीज़ें बहुत ईजी होती हैं और बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा ईजी होती हैं। बाकी बात करें तो इसमें दर्द वगैरह कोई होता नहीं है और चीप एंड कॉस्ट ज़्यादा महंगे भी नहीं होते हैं। बात करें तो ईजिली अवेलेबल भी ये ज़्यादा होते हैं, ठीक है। डिसएडवांटेज की बात करें तो इसमें क्या आता है, हमारा फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होता है। तो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म की वजह से क्या होता है, इसकी बायो एबिलिटी हमारी घट जाती है। दूसरी बात करें स्लो रिस्पॉन्स होता है। स्लो रिस्पॉन्स क्या होता है, यहाँ से हम इसको मतलब कोई भी दवा हम इसमें लेंगे, ड्रग सिरप वगैरह पियेंगे, वो जाएगा पूरे ट्रैक को क्रॉस करता हुआ, इंटेस्टाइन क्रॉस करता हुआ लीवर में पहुंच के तब जाके ब्लड में पहुंच के तब जाके असर करेगा। मतलब मान लो एक दो घंटे तो मिनिमम इसमें लग ही जाएंगे। तो इसलिए इसका जो रिस्पॉन्स होता है वो हमारा थोड़ा सा स्लो होता है। बाकी अगर कोई इमरजेंसी वगैरह होती है तो हम इसको यहाँ पे नहीं देते हैं। बाकी कोई अगर पेशेंट वगैरह बेहोश वगैरह है तो हम इस तरीके को मतलब अप्लाई नहीं कर सकते। तो यही हमारे इसके कुछ मेथड थे। अब हम समझते हैं अपना दूसरा हमारा आज का टॉपिक यहाँ पे होगा सिस्टमेटिक में एंट्रल हो गया हमारा, अब होगा हमारा पेरेंट्रल। अब पेरेंट्रल अगर हम इस वर्ड का मतलब समझें तो पैरा का मतलब होता है, पैर का मतलब होता है बियॉन्ड यानी कि अदर, और एंट्रल का मतलब हमारा क्या था इंटेस्टाइनल, यानी कि इसमें क्या होगा जो हमारा ड्रग होगा वो हमारी बॉडी में जो इंजेक्ट करेगा वो हमारा इंटेस्टाइन वाले रूट को छोड़ के बाकी किसी भी रूट से जा सकता है। यानी कि वही सिंपल है कि यहाँ पे जो भी हम यहाँ से ड्रग ले रहे हैं वो ड्रग हमारा इस वाले रूट को फॉलो नहीं करेगा कि यानी यहाँ पे आया स्टमक में, देन हमारा स्टमक में जाने के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में गया, देन यहाँ से हमारा ये लीवर को पास करता हुआ इसमें जा रहा है। तो ये वाला जो रूट है ना ये हमारा सिर्फ सिर्फ हमारे एंट्रल वाले फॉलो करते हैं, पेरेंट्रल वाले इस रूट वाले रूट को फॉलो नहीं करेंगे। तो जो इस रूट फॉलो नहीं करता वो हमारे कहलाते हैं पेरेंट्रल ड्रग। और बात की जाए यहाँ पे तो ये हमारे बाईपास मेटाबॉलिज्म को फॉलो करता है। अब फर्स्ट पास हमने देख लिया, बाईपास में क्या होता है कि जो हमारा ड्रग होगा वो इस लीवर के पास नहीं जाएगा। जैसे मान लो यहाँ पे है, हमने यहाँ से कोई भी दवा इंजेक्ट की तो वो क्या कि यहाँ से देखो बीन्स के सारे डायरेक्टली हमारी कहाँ पहुंच गई, मेन वाली बीन्स में, और यहाँ से हमारे हार्ट में पहुंच के सर्कुलेट हो जाती है। मतलब यहाँ पे हमने ये देखा कि ये हमारा मतलब वो बाईपास मेटाबॉलिज्म है, यानी कि इसने लीवर को पास कर दिया, इसने क्या किया, लीवर को पास कर दिया, इसीलिए इसको बाईपास बोला गया। तो जैसे एग्जांपल समझो, ये बहुत लोगों ने सुना होगा, यहाँ से हम कोई मतलब कार लेके जा रहे हैं, अब हमको इलाहाबाद पहुंचना है, ये हमारा एक रूट है, तो यहाँ से हम जाएंगे, पहले हमें आगरा होते हुए जाना है, आगरा पूरा घूम के मार्केट, तब हम इलाहाबाद पहुंचेंगे। लेकिन अगर एक ऐसा रूट बन जाए वो क्या करे, डायरेक्ट यहाँ से यहाँ पहुंच रहा हो और हमको तो इलाहाबाद जाना है, तो हम क्या करेंगे, इस वाले रूट से जाएंगे। तो हम बोलेंगे कि ये हमारा क्या रूट है, एक बाईपास रोड है। मतलब इसने क्या किया, इस वाले आगरा वाले पूरे पार्ट को इसने मतलब छोड़ के और डायरेक्टली ये यहाँ से और इलाहाबाद पहुंच रहा है, तो इसको हम बोलते हैं बाईपास, यानी कि किसी चीज को छोड़ के और रास्ते को शॉर्ट पहुंचा देना, तो ये हमारा बाईपास कहलाता है। अब इसके अंदर हमारे बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे हमारे सबलिंगुअल, बक्कल, इनहेलेशन, सबक्यूटेनियस और रेक्टल और बारीक हमारे इंजेक्शन। तो चलिए एक एक करके हम इन सभी को समझ लेते हैं। बाकी इंजेक्शन वाला पोर्शन तो बहुत ज़्यादा ईजी और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं सबलिंगुअल और buccle route की। तो इसमें होता क्या है कि जैसे हमारे ये पूरा का पूरा माउथ है, तो माउथ में हमारी टंग होती है, तो टंग के नीचे हम कुछ टैबलेट टाइप में हमारी जो मेडिकमेंट होती है उसको हम रख देते हैं, फिर वो वहाँ धीरे धीरे गलती रहती गलती रहती और धीरे धीरे हमारे यहाँ से जो बीन्स होती है ना इसके द्वारा एब्जॉर्ब होके और हमारी डायरेक्टली यहाँ पे पहुँच जाती है, इसके द्वारा यहाँ पहुँच जाता है। अब इसको जो है पेरेंटल में इसलिए रखा गया है क्योंकि ये हमारा क्या सिस्टमेटिक है, यानी कि यहाँ से जो हमारे सलाइवा वगैरह होती है ना, तो यहाँ के इसके द्वारा देखो यहाँ आपको ये दिख रही होगी ना बीन, इसके द्वारा ये हमारी एब्जॉर्ब होकर और डायरेक्टली हमारे यहाँ ब्लड में पहुंच जाती है। अब इसको पेरेंटल में इसलिए रखा गया क्योंकि ये अदर देन इंटेस्टाइनल, आप देख रहे होंगे ये वाला जो हमारा रूट है वो इस वाले रूट को फॉलो नहीं कर रहा है, इंटेस्टाइन में नहीं जा रहा है, वो डायरेक्टली हमारा यहाँ से इस बेन से होते हुए हमारा यहाँ पे पहुंच रहा है, तो इसीलिए इसको रखा गया यहाँ पे पेरेंटल में। अब कई लोग जो होते हैं इसको एंट्रल में क्यों रखते हैं, इसलिए रखते हैं क्योंकि कई बार होता है जब भी हम कोई मुंह वगैरह में दवा खाते हैं तो दवा खाई तो क्या हुआ, धीरे धीरे हमारे वो मतलब निगलने लगती है ना, कोई भी चीज़ है ऑब्वियसली बात है, अगर आप टंग के नीचे रखते हो तो धीरे धीरे सलाइवा के साथ मिलके वो हमारी यहाँ से माउथ के द्वारा पेट में अंदर जाने लगेगी और पेट में अंदर जाएगी तो फिर वो इस वाले रूट को फॉलो करेगी, इसी जगह इसीलिए जो है इसको मतलब एंट्रल में रखा जाता है। लेकिन जो इसका मेन पर्पज है वो क्या है कि टंग के नीचे रख रहे हैं, जिससे वो क्या करेगी यहाँ से एब्जॉर्ब होकर यहाँ पहुंचेगी। तो जब इसका मेन पर्पज यही है कि इसमें डायरेक्टली यहाँ से जो यहाँ पे ब्लड के द्वारा हमारा डायरेक्टली यहाँ पे पहुंचना है, तो हम इसको क्यों रखेंगे एंट्रल में, हम इसको पेरेंटल के अंदर मानते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारा होता है सबलिंगुअल। और buccle route भी यही है कि सबलिंगुअल में हम जीभ के नीचे रखते हैं और बक्कल में क्या है चिक्स वगैरह के नीचे रखते हैं, यानी कि गाल वगैरह के नीचे रखते हैं और चीज़ वही होती है। एग्जाम्पल यहाँ पे एक आध देखते हैं हम, जैसे हमारे जीटीएन ड्रग होते हैं, बाकी ब्यूप्रेनॉर्फिन ड्रग होते हैं। एडवांटेज देखें तो इसका एक्शन हमारा रैपिड होता है और दूसरी बात ये हमारा बाईपास मेटाबॉलिज्म फॉलो करता है, यानी कि ये इंटेस्टाइन को फॉलो नहीं कर रहा, और बाईपास जो फॉलो करेगा वो तो हमारा पेरेंटल में आता है क्योंकि पेरेंटल में हमारा बाईपास मेटाबॉलिज्म होता है। बात करें यहाँ पे डिसएडवांटेज की तो कई बार ये क्या होता है पेशेंट के लिए इनकन्वीनियंट होता है। वही बात है, मुंह में कुछ रखेंगे टैबलेट फिर उसका हम वेट करेंगे, धीरे धीरे वो स्वेल होगी, तो मतलब ये इनकन्वीनियंट होती है। अब बात करते हैं हम आगे के हमारे टॉपिक यहाँ पे, वो हमारा होता है इंजेक्शंस।
तो यहाँ पे ये हमारे आते हैं इंजेक्शन, और इसमें हमारे ये आते हैं सब क्यूटेनियस आते हैं, फिर इंट्रावेनस आता है, इंट्रामस्कुलर आता है, इंट्रा कार्डियक आता है, इंट्राडर्मल आता है, इंट्रा आर्टियल आता है। और बात करें ये हमारे इनहेलेशन और रेक्टल के, तो इसको जो हम इसमें पढ़ चुके थे, तो हमने रीजन भी देखा था कि ये हमारा क्या होता है, बीन्स के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाता है, इसलिए ये हमारा इसमें आता है पेरेंटल में। तो सेम ही सेम होता है, आप चाहो तो यहाँ से उतार सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। अब बात करते हैं हम इंजेक्शन की, तो यहाँ पे आपको ये स्किन की हमारी पूरी की पूरी लेयर दिख रही होगी। सबसे ऊपर की स्किन को हम एपिडर्मिस बोलते हैं, देन हमें यहाँ भी डर्मिस आती है, देन इसके नीचे यानी कि मसल्स और ये हमारी स्किन, इन दोनों के पार्ट को जो हम ज्वाइन करते हैं यहाँ पे ये हमारे कहलाते हैं सब क्यूटेनियस टिश्यू। ठीक है फ्रेंड, बाकी बात करें यहाँ मसल्स है, और मसल्स के यहाँ पे हमारी है ये बीन्स है, मतलब एक नस है जिसके द्वारा हमारा ये अटैच है यहाँ पे। तो अब यहाँ पे बस हम नाम से समझते जाएंगे, हमारा सारा कुछ क्लियर होता जाएगा। पहला हमारा होता है इंट्रावेनस वाला, या हम कुछ भी पढ़ लेते हैं, पहले हम देखते हैं इंट्रामस्कुलर। अब इंट्रामस्कुलर में जब भी हम इंजेक्शन कोई भी इंजेक्ट करते हैं वो हम मसल्स के अंदर करते हैं, और जो हमारा एंगल होगा यानी कि बॉडी में जब इंजेक्ट करेंगे वो हम 90 डिग्री पे करेंगे। 90 डिग्री पे इसलिए करते हैं जिससे वो डायरेक्टली, क्योंकि ये मसल्स होता है ना, ये हमारा थोड़ा मतलब सबसे नीचे होता है स्किन में, तो सीधा सीधा हमारा पहुंच जाता है। तो जो भी कोई इंजेक्शन हमारा मसल्स में लगेगा वो हमारा नाइन्टी डिग्री पे लगेगा। एग्जाम्पल जो टिटनेस वगैरह के इंजेक्शन लगते हैं, जब लोहे वगैरह से कोई चीज़ लग जाती है तो बाजुओं में लगता है वो, और बाजू में ये हमारा पूरा लगता है यहाँ पे, तो पूरा का पूरा 90 डिग्री पे लगता है, जिससे वो अंदर तक मसल्स तक जाके पहुंच जाए। ठीक है फ्रेंड, तो इसी को बोलते हैं इंट्रामस्कुलर। और ये हमारा एंगल रहेगा जो लगाने के बाद 90 डिग्री रहेगा। बात की जाए यहाँ पे लगता है, इस, ये देखिए यहाँ पे बीन्स के द्वारा हमारा डायरेक्टली यहाँ पे पहुंच जाता है, इससे हमारा हार्ट में पहुंच के सर्कुलेट हो जाता है। तो ये हमारा बाईपास मेटाबॉलिज्म फॉलो कर रहा है, मतलब ये हमारा क्या है, इंटेस्टाइन वगैरह से इसे कोई लेना देना नहीं है, डायरेक्टली हमारा बीन्स में डालें, यहाँ मस्कुलर में डालेंगे और यहाँ के द्वारा हमारा सीधा का सीधा ये नसों से होता हुआ यहाँ पहुंच जाएगा। अब बात करें एडवांटेज और डिसएडवांटेज की, तो ये मोस्टली जितने भी हमारे ये इंट्रावेनस वाले हैं ये हमारे रैपिड एक्शन शो करते हैं। रैपिड एक्शन क्यों शो करते हैं, क्योंकि ये डायरेक्टली यहाँ पे लगे हैं और इसके बाद ये यहाँ पे सीधा जाते हुए हमारे ब्लड में पहुंच जाते हैं। ठीक है, और बात करें ये वाला हमारा पूरा का पूरा मतलब फर्स्ट मेटाबॉलिज्म को ये पास नहीं करते, तो इनकी जो बायो अवेलेबिलिटी रहती है वो भी हमारी हंड्रेड परसेंट रहती है अप्रॉक्स, यानी कि इंट्रावेनस की हमारी हंड्रेड परसेंट होती है और सबकी मतलब मोस्टली ऐसी रहती है, यानी कि बहुत एक्यूरेट होती है। बात करें दूसरा हमारा सबक्यूटेनियस है, तो ये हमारा होता है, ये टिश्यू होते हैं, तो इसको क्या करते हैं, जो हमारा ड्रग होगा वो सबक्यूटेनियस वाले इस टिश्यू पे इंजेक्ट किया जाएगा इंजेक्शन के द्वारा, और यहाँ पे जो हम इंजेक्शन करते हैं वो हमारा लगभग 45 डिग्री एंगल पे रहेगा, यानी कि इस तरह होगा, यानी कि वो मतलब एंगल इसी तरह होते हैं कि हमारे बाकी लेयरों पे अच्छे से ये पहुंचता है, सफिशियंट होता है। ठीक है फ्रेंड, और बात करें इसका एडवांटेज तो वही है कि ये मतलब अच्छे से रैपिड रिस्पॉन्स हो करता है, बाकी वही चीज़ है। देन हम बात करते हैं इंट्राडर्मल को, तो इंट्राडर्मल हम यहाँ पे ऊपर की लेयर पे जो हम इंजेक्ट करते हैं, और ये हम मतलब कम कम केस में यूज करते हैं, यानी कि जब कभी इमरजेंसी वगैरह पड़ती है, जैसे एग्जाम्पल समझा होगा आपने, कभी कभी मतलब छाछ वगैरह हो जाती है या स्किन खराब होने लगती है, स्किन मर जाती है, डेड स्किन हो जाती है, या बहुत ऐसी प्रॉब्लम होती है, उस टाइम पे हमारी मजबूरी होती है कि यहाँ पे हम इंजेक्शन इंजेक्ट करें तब यहाँ पे जो असर करेगा क्रिएट। तो इसीलिए यहाँ पे हम इंट्राडर्मल वाले इंजेक्शन का यूज करते हैं, और इसके लिए जो हमारा एंगल रहेगा यानी कि बिल्कुल लिटा के हम लगाते हैं दस पंद्रह डिग्री पे।
फिर हमारे यहाँ पे बात आती है एक बीन्स में, तो इसको बोलते हैं इंट्रावेनस, यानी कि यहाँ पे जो हम इंजेक्शन लगाते हैं वो हम डायरेक्टली बीन्स में लगाते हैं, नसों के अंदर लगाते हैं। और यहाँ पे जो हमारा एंगल रहेगा वो लगभग 25 डिग्री रहेगा और ये हमारा बीन्स के अंदर लगता है। और इसका जो रैपिड मतलब रैपिड रिस्पॉन्स होता है क्योंकि ये हमारा हंड्रेड परसेंट बायोअवेलेबिलिटी देता है, यानी कि इस जितने भी हमारे इंजेक्शन वाले केस हैं इसके अंदर क्या हो रहा है, डायरेक्टली हमारा यहाँ पे देखिए ये हमारा लग रहा है इंट्रावेनस, ये हमारा इंट्रामस्कुलर, तो डायरेक्टली हमारा ये थोड़ी सी नसें क्रॉस करके डायरेक्टली हमारा ब्लड है वो यहाँ पे पहुंच जाता है और सर्कुलेट हो जाता है। मतलब ये हमारे जितने भी हैं बाईपास मेटाबॉलिज्म फॉलो करते हैं, इनकी बायोअवेलेबिलिटी हंड्रेड परसेंट होती है और ये ये वाला पाथ फॉलो नहीं करते हैं, इस वजह से शॉर्ट पाथ की वजह से ये मतलब बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं। तो ये हमारा डायग्राम है, आप इसको याद कर लेना, बना के आना अच्छा रहेगा। बाकी अगर एडवांटेज वही देखें तो इसमें एक्शन हमारा यूनिफॉर्म था सबक्यूटेनस में और लेस पेनिट्रेशन, मतलब खुद भी यूज़ कर सकते हैं, तो ये सब आप स्टडी कर लेना। डिसएडवांटेज क्या है, जो शॉक पेशेंट होते हैं उसको हम इसको नहीं दे सकते हैं। बाकी इंट्रावेनस वही आईवी वाला, इसका हमारा हंड्रेड परसेंट बायोअवेलेबिलिटी होती है और बाईपास मेटाबॉलिज्म होता है। बाकी इंट्रामस्कुलर में भी यही है, बाईपास मेटाबॉलिज्म होता है और जो पेशेंट कोई मान लो बेहोश वगैरह हो गया तो उसको भी हम जो है इंजेक्शन ईजी तरीके से लगा सकते हैं। तो यही सब इनके कुछ तरीके होते हैं। बाकी बात करें कुछ दो तरीके हमारे और आते हैं, एक हमारा होता है इंट्राकार्डियक और एक हमारा होता है इंट्रा आर्टियल। इंट्राकार्डियक अगर कार्डियक वर्ड से समझे तो ये हमारा हार्ट से रिलेटेड है। और यहाँ पे क्या होता है, जब मान लो कोई पेशेंट मतलब इमरजेंसी केस में लगाए जाते हैं, जब मान लो दिल का दौरा पड़ गया या आईसीयू वगैरह में कोई मतलब प्रॉब्लम हो गई, नहीं आ रहा होश वगैरह, तो डायरेक्टली दिल में इंजेक्शन लगाया जाता है हार्ट में, और ये मतलब हार्ट की जो मसल्स होते हैं उसमें ये इंजेक्शन लगाया जाता है। और ये केवल एक इमरजेंसी केस में करते हैं और एक्सपर्ट ही करते हैं इसको, मतलब हर कोई नहीं कर सकता, जो एक्सपर्ट होते हैं इस फील्ड में, कार्डियोलॉजिस्ट होते हैं, वही इस चीज़ को करते हैं। बात करें इंट्रा आर्टियल तो ये हमारी आर्टरीज वगैरह में जो इंजेक्शन लगाए जाते हैं और ये हमारे एंटी कैंसर ड्रग होते हैं। और आर्टरी वगैरह में ये भी हमारा ज़्यादा मतलब यूजफुल मतलब ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं इस चीज़ को भी, ये भी हमारा रेयर केस में आता है। और आर्टरी हमारी वो होती है जब हमारा जो ब्लड होता है वो हमारा इस यहाँ से जो निकलता है ना, इसके बाद जो जो हमारी नसें जुड़ी होती है वो हमारी आर्टरी कहलाती हैं। तो जब इन वाली नसों में हम लगाते हैं तो वो हमारी इंट्रा आर्टियल कहलाती हैं। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे, वीडियो थोड़ी सी लेंदी हो गई लेकिन मतलब सारा कुछ Cover करने का ट्राई किया है। बाकी बात करें ये नोट्स तो ये आपको हमारी website W W W dot Carewell pharma dot in इस पर आपको मिल जाएंगे, वहां जाइए, विजिट कीजिए और नोट्स को डाउनलोड कीजिए और अच्छे से स्टडी कीजिए। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द। बाकी जो जो कुछ भी कैसा भी लगा हो कमेंट करके आप जरूर बताना। तब तक के लिए मिलते हैं बहुत जल्द। Thank you, take care and bye bye.